तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा ब्याने के बाद दूध नहीं बढ़ रहा है तो क्या करें, क्योंकि दोस्तों ऐसे बहुत सारी गाय भैंसें होती है जिन्होंने पहले वाले ब्यात में बहुत ज़्यादा दूध दिया होता है। पहले ब्यात में कम से कम चौदह पंद्रह लीटर दूध दिया होता है और इस बार वो छः सात किलो मुश्किल से दे रही हैं, उनका दूध नहीं बढ़ रहा है। या तो फिर कुछ गाय भैंसें ऐसी होती है दोस्तों कि जिनका जो udder levti है, जो गादी है, उसका साइज़ तो बहुत बड़ा होता है और उस हिसाब से लगता है कि वो कम से कम चौदह पंद्रह लीटर दूध देने वाली है, लेकिन वही फिर दे रही है छः सात आठ लीटर ही। तो उस तरह की जो गाय भैंसें हैं उनका भी आप दूध ये जो आज नुस्खा मैं बताऊंगा वो देकर बढ़ा सकते हैं। या तो फिर दोस्तों एक तीसरा काम ये होता है कि जो कुछ गाय भैंसों का आप उनको कुछ भी अंड संड खिलाकर आप उनका जो udder levti है वो तो बढ़ा देते हैं, लेकिन ब्याने के बाद वो दूध नहीं देती है या तो बहुत ही कम दूध देती है। तो उस तरह की जो गाय भैंसें हैं उनका दूध भी आप जो आज मैं आपको बताऊंगा जो तरीका उससे बढ़ा सकते हैं। कुछ देसी जड़ी बूटियां हैं, दो ही हैं, ज़्यादा नहीं है, दो जड़ी बूटियां हैं, वो देकर आप अपनी गाय भैंसों का जिसमें इस तरह की प्रॉब्लम उनका दूध बढ़ा सकते हैं। क्योंकि शीशपाल मलिक है तो don't worry, tension नहीं लेने का, पशुओं की हर समस्या हर बीमारी का इलाज अपने पास है। तो ये इस तरह की गाय भैंसों का दूध बढ़ाने के लिए जो दो जड़ी बूटियां आती है वो आपको कहाँ से मिलेंगी, वो आपने कितनी लेनी है और कैसे उनसे आपने आज का नुस्खा तैयार करना है और कितनी मात्रा में कितने दिन खिलानी है, वो सब कंप्लीट जानकारी आज आपको इस वीडियो में दूंगा। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शीशपाल मलिक और आप देख रहे हैं आप सबका पसंदीदा YouTube channel today farming zone. तो स्वागत है दोस्तों आप सभी का। और दोस्तों डेयरी फार्मिंग व पशुपालन की रोजाना की ताज़ा जानकारी भरी वीडियो देखते रहने के लिए जिन मेरे भाइयों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बाजू में जो घंटी का बटन है उसको भी दबाकर ऑल पर सेट कर लें।
ਨਮਸਕਾਰ, ਰਾਮ ਰਾਮ ਸਾਰੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ, ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਪਣੇ ਭਾਈ ਦਾ ਚੈਨਲ ਕੋ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੀਏ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਪਾਂ ਹੌਸਲਾ ਵਧਾਈ ਕਰੀਏ। ਸਰਸਵਤੀ ਡੇਅਰੀ ਫਾਰਮ ਤੋਂ ਪਵਿੱਤਰ ਤੇ ਲੰਬੜਦਾਰ ਅਸੀਂ ਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ।
और दोस्तों अगर आप फेसबुक पर हमारी ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक को फॉलो कर लीजिए, साथ ही हमारे Facebook page today farming zone को भी फॉलो कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं।
तो दोस्तों, जैसा कि मैंने वीडियो की शुरुआत में बताया कि आज की वीडियो में जो गाय भैंसे ब्याने के बाद दूध नहीं बढ़ाती है, बहुत कम दूध देती रहती है, पहले वाले ब्यात से भी कम दूध देती रहती है, क्योंकि नॉर्मली जो देखा जाता है वो ये होता है कि जो पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे ब्यात की जो गाय भैंसें होती हैं वो हर ब्यात में जैसे जैसे उनका ब्यात बढ़ता जाता है वैसे वैसे उनका दूध भी बढ़कर ही आता है। लेकिन कुछ गाय भैंसों में ये शिकायत होती है कि पहले ब्यात से भी वो कम ही दूध देती है, या तो फिर उनकी udder levti बहुत ज़्यादा बड़ी आपको दिखाई देती है और उस हिसाब से वो बहुत ज़्यादा दूध देने वाली लगती हैं, लेकिन वो दूध बहुत ही कम देती है। तो इस तरीके की जो गाय भैंसे हैं उन सब का दूध आप आज की वीडियो देखकर, आज की वीडियो में जो नुस्खा बताऊंगा वो अपनी गाय भैंसों को खिलाकर उनका दूध बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए आपने क्या करना है, इसके लिए वो जो दो जड़ी बूटियां हैं वो बताऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको थोड़ी सी सावधानियां आपने बरतनी होगी। वो क्या है कि उनमें पहली है, आपने ब्याने के दो दिन के बाद उसको रोज़ाना 100 एम एल या 100 ग्राम कैल्शियम डेली देनी है और 50 ग्राम मिनरल मिक्सचर किसी भी अच्छी कंपनी का वो भी ज़रूर देते रहना है, क्योंकि दोस्तों जब भी गाय भैंस ब्याती हैं तो उसके साथ में जो गंदा पानी निकलता है उसमें पशु के शरीर से बहुत सारे मिनरल्स निकल जाते हैं। तो इस वजह से पशु के शरीर के अंदर मिनरल्स की कमी हो जाती है और उससे पशु बीमार रहने लगता है। और अगर हम समय रहते वो मिनरल्स की पूर्ति नहीं करते हैं, वापस पशु को वो मिनरल्स नहीं दे पाते हैं, तो आपका पशु उनकी कमी के कारण कमज़ोर होकर बैठ जाता है और फिर कभी उठ नहीं पाता है। इस कारण से बहुत कमज़ोर हो जाता है और उसका दूध भी ख़त्म हो जाता है। तो इन मिनरल्स की वापस पूर्ति करना ज़रूरी होता है। तो उसके लिए किसी भी अच्छी कंपनी का मिनरल मिक्सचर रोज़ का 50-60 ग्राम अपने पशु को जो भी दाना मिश्रण आप खिला रहे हैं, जो भी बाट बंटा दलिया खिला रहे हैं, उसमें मिलाकर ज़रूर दे। कैल्शियम भी रोज़ की 100 एम एल या 100 ग्राम ज़रूर दे। ये दो चीज़ें तो बहुत ज़रूरी है। तीसरी चीज़ दोस्तों, उसकी आपने समय समय पर डिवार्मिंग करते रहना, उसके पेट के कीड़ों की सफाई करते रहना है। पहली डिवार्मिंग आप ब्याने के 21 दिन बाद पहली गोली उसको पेट के कीड़ों की देकर उसकी सफाई कर सकते हैं। उसके बाद हर तीसरे महीने उसको पेट के कीड़ों की दवाई ज़रूर दे, अगर आप उससे पूरे ब्यात दूध लेना चाहते हैं तो। तो दोस्तों, अब बात आती है वो दो जड़ी बूटियाँ कौन सी है जो कि ब्याने के बाद आपका पशु दूध नहीं बढ़ा रहा है और बहुत कम दूध दे रहा है, तो वो देकर आप बढ़ा सकते हैं दूध उनका। तो उनमें पहले है दोस्तों, आपने 250 ग्राम अश्वगंधा लेकर आना है। अश्वगंधा कैसा होता है ये आप सामने स्क्रीन पर देख सकते हैं। उसकी पहचान करने के लिए आप उसके पत्ते देख सकते हैं, उसके फल कैसे आते हैं, ये गोल गोल लाल लाल से फल देख रहे हैं, ये आप देख सकते हैं। अगर दोस्तों आप खेतों में रहते हैं या आप किसान हैं और खेतों में जाते हैं तो आपको कहीं भी झाड़ों में ये पौधा उगा हुआ मिल जाएगा, तो आप वहाँ से लेकर भी आ सकते हैं, आपके पैसे बच जाएंगे। तो दोस्तों ये आपने इसके पत्ते नहीं लेकर आने हैं, ना ही फल लेकर आना है। तो जो इसकी टहनियाँ है वो लेकर आनी है, और वो भी सूखी हुई टहनियाँ होनी चाहिए जिनको आप आसानी से कूट कर बारीक पाउडर बना सके। तो ये 250 ग्राम आपने अश्वगंधा की जो टहनियाँ हैं वो लेकर आनी है और उनको कूट कर बारीक पाउडर बनाकर एक सूखे बर्तन में रख लीजिए। दूसरी जो जड़ी बूटी है वो है दोस्तों सतावर। सतावर दो रंग की होती है, एक पीले रंग की होती है, एक सफ़ेद रंग की होती है। तो जो सफ़ेद रंग की होती है वो हमारे किसी काम की नहीं होती है। तो आपने पीले रंग की सतावर लेकर आनी है। कितनी लेकर आनी है? आधा किलो, 500 ग्राम आपने लेकर आनी है। और इसको भी आप लाकर इसका बारीक पाउडर बनाकर कूट पीट कर इसका बारीक पाउडर बना लीजिए और इसको भी एक सूखे बर्तन में रख लीजिए। बस इतना ही आपने करना है। अब ये आपने देनी कितनी है? तो दोस्तों जो अश्वगंधा है वो आपने रोज़ की 25 ग्राम अपने पशु को जो भी आप दाना मिश्रण खिला रहे हैं, जो फीड बंटा या फिर जो दलिया वगैरह खिला रहे हैं उसमें मिलाकर खिलानी है। कितनी? रोज़ की 25 ग्राम 10 दिन तक लगातार खिलानी है। दूसरी शतावर जो है दोस्तों वो आपने इसकी डबल मात्रा खिलानी है, अश्वगंधा की डबल मात्रा, यानी कि 50 ग्राम रोज़ की पीली शतावर आपने जो पाउडर बनाया है उसका कूट पीट कर वो आपने वो भी जो दाना मिश्रण बाट बंटा दलिया अपने पशु को खिला रहे हैं उसी में मिलाकर खिलानी है। ये भी आपने 10 दिन खिलानी है, आधा किलो 10 दिन चलेगी। तो दोस्तों बस ये दो चीज़ें अपने पशु को दे दीजिए। आपके जो पशु में ये शिकायत है कि वो ब्याने के बाद दूध नहीं बढ़ा रहा है, वो काफ़ी मात्रा में दूध बढ़ा लेगा। और आगे आप दोस्तों पशुओं की कौन सी समस्या पर, कौन सी बीमारी पर वीडियो चाहते हैं उसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें। जिस भी पशुओं की समस्या पर या बीमारी पर ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट आएंगे उसी पर अगली वीडियो बना दूंगा, उसके बारे में संपूर्ण जानकारी दूंगा, पूरी डिटेल्स बताऊंगा, उसका पूरा पक्का 100% इलाज बताऊंगा।
तो वीडियो अच्छी लगी तो जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे भी आप हमारे ऐसी जानकारी भरी वीडियो आपके पास पहुंचती रहे और आप उनसे देखकर अपने डेयरी फार्मिंग में फ़ायदा उठाते रहे। तो दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। जल्द ही मिलते एक और नई वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।